दोस्तों एलेक्ट्रिक गाड़ियों के रिगार्डियों मैंने बहुत सारी वीडियो से आप लोगों को दिया और यहीं पर दोस्तों ओला एलेक्टिक ने अपने लेटेस लांज कर दिया है रोडस्टर जिसके बारे में थोड़ा से डीटेल में खुल करके आप लोगों से बा बाइक के डिजाइन पर इसको लाँच करागा है, इसके साथ में अगर Ola के वेबसाइट पर जाओगे तो इसको आप 999 रुपीस में आप रिजर्व भी कर सकतो, और देखने में डिजाइन, लुक वगरा काफी तगड़ा है, बट इन डीटेल में इसके स्पेक्स के बारे में भी बात करते हैं, इसके प्राइसिंग स्टार्ट हो रहा है 1,05,000 रुपीस से, और टैक्स बाक्स मिला करके थोड़ा बहुत, आप देख सकतो काफी अच्छा है, एक 1,00,000 रुपीस में आपको काफी नेक्स लेवल वाला, फ्यूचरिस्टिक डिजाइन वाला, आपको एक O बात करते हैं, यहां पर जाकरके, बहुत सारे आटो होल अपडेट, मतलब यह जो ना अप साइड में जब कर चलते हो, जैसे कि इंडस्टी लीडिंग ऑटो हिल होल, यानि अगर अप साइड में रहोगे तो रुख जाएगा, क्योंकि होता है कि जब गाड़ी स्लो हो जाता यहां पर मोनोलिथिक डिजाइन है, यानि कि सिंगल सस्पेंशन वाला डिजाइन है, डाइमंड कट अलाई, वील्स वगरा आप देख सकते हो, यहां पर जोने डाइमंड कट वगरा दिया जा रहा है, साथ मैं LED प्रोजेक्टर हेड लाम देकर रहा है, जो कि काफी अच्छ रेंज है दोस्तों 248 km जो कि अब तक का हाइस है कोई भी इवी बाइक के अंदर में, साथ में 0-40 km 2.2 सेकेंड के अंदर में यह स्पीड को अचीव कर लेता है, साथ में टॉप स्पीड 126 km पर आर का टॉप स्कीट का यह क्लेम कर रहा है, बागे डिजिटल टेक्नोलोजी म इन्हों ने इंट्रूस करा, जो कि AI-based है, जैसा कि आपका Google Assistant Alexa वगरा काम करता है, उस तरह से यह काम करेगा, बाट आपके यह गाड़ी के अंदर में काम करेगा, निकालने के लिए टाइम, वेदर वगरा बताने के लिए, बहुत सारे use cases हो सकते हैं, जिसके बारे में हम future मे आज आएगे तब बताएंगे, और दोस्तों यह फिलहाल वेहिकल अभी test drive के लिए available नहीं है, launch date अभी तक confirm नहीं हुआ है, बट यहाँ पर pre-registration स्टार्ट हो गया, recently Ola वालों ने एक showcase भी रखा था जहां पर की गाड़ी को touch करने नहीं दिया था, बठाँ देख सकते थे औ आपको एक नया feature introduce करा, आप देखो, जैसे मालों के 3-4 दोस्तों लोग आप साथ में ride कर रहे हो तो आपको पता नहीं होता है exactly दूसरा rider कहा है, तो यहाँ पर group navigation में आपके display में ही बता जाएगा कि आपका दोस्त कहा है, कितने distance में है, जैसे कि आप image में देखी सकते हो, इस regenerative rating को set कर सकते हो, आप off कर सकते हो, low, medium, high कर सकते हो, इससे क्या battery का power regenerate होता है, साथ में throttle sensitivity low, medium and high के हिसाब से set कर सकते हो, इसे साथ में आपको safety के हिसाब से आपको tow, theft and tamper detection के बारे में बताया जाएगा, यानि कि अगर कोई आपका गाड़ी tow कर जाएगा, तो वो आपके mobile notify कर जाएगा, अगर किसी ने चुरा लिया तो उसका notify कर देगा, साथ में location based tracking तो आपके पास में रहे गाई, साथ में यहाँ पे cornering ABS technology को यहाँ पे use करा गया है, automatic braking के लिए जो की braking system को काफी तगड़े बना देगा, साथ में emergency SOS वगरा भी यहाँ पे introduce करा है, engineering के बात करें दोस्तों front and rear में disc brake का introduce करा गिया है, दोनों तरफ आपको जोने disc braking देखने को मिलता है, जो की काफी तगड़े वाला चीज है, moon shock suspension rear में आपको देखने को मिल जाएगा, and 13 kilowatts का peak engine आपको यानि की motor आपको देखने को मिलेगा, जो की काफी next level speed आपको देखा, brake wire यानि braking technology थो देख सकते हो, अगर आप पेट्रोल गाड़ी छोड़ करके EV वेहिकल लेते हो, अरॉन 30 kilometer का अगर आपका travel range है हर दिन का तो आप लगबग 2000 रुपे आप पैसे बचा सकते हो, तो यह है दोस्तों, recently Ola का roadster का feature, बांकि इसमें अलग-अलग models वगरा launch होके रखा, इसके उपर में एक separate वीडियो में बात करेंगे कि कौन सा model, क्या price देंगे, जैसे देख सकते हो, roadster 2.5 roadster X है, 75,000 का roadster एक और X है, जो की 3.5 kilowatt battery के साथ में आता है, जिसका 85,000 रुपेज में और एक एक लाग रुपे का है, तो इसके क्या differentiation है, आने वाली वीडियो में जुरू बताएं फिलाल इस वीडियो में इतना है, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वाली वीडियो में, अगर आपका क्या opinion, feedback, comment है, EV vehicle के regarding, cola electric roadster के regarding, सब चीद comment से बताएं, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वाली वीडियो में करते लिए, बाए